अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपके साथ आयशा। तो दोस्तों, क्या अब हमारा देश छपरियों वाला देश बन चुका है? क्या हमारे देश का युवा अब सिर्फ रील बनाना चाहता है? आखिर क्यों हिंदुस्तान का भविष्य मोबाइल पर दिखने वाली 15 से 20 सेकंड की रील में गुम हो रहा है? आज आपको इन सारे सवालों का जवाब मिलेगा और मैं आपको बताऊंगी कि कल संडे के दिन दिल्ली के इंडिया गेट पर ऐसा कुछ हुआ जो अब इन रीलबाज छपरियों की वजह से हमारे देश का नाम रूस में बदनाम हो रहा है। लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि आज आप पहले इन तस्वीरों को ज़रूर देखें। ये तस्वीर गुजरात के वडोदरा शहर के एक मंदिर की है, जहाँ दिवाली से पहले मंदिर को सजाया गया है और यहाँ महाआरती की जा रही है। इसी तरह की तस्वीर गुजरात के ही स्वामीनारायण मंदिर की है, वहाँ भी मंदिर को दिवाली के दियों से सजाया जा रहा है। आप अगर इस वीडियो को देखेंगे तो आपको ये लगेगा कि ये मंदिर नहीं बल्कि किसी ओलंपिक खेलों की ओपनिंग सेरेमनी है, जहां खेलों की शुरुआत होने से पहले एक लाइटिंग शो किया जाता है ताकि दुनिया को ये बताया जा सके कि जहां खेलों के सबसे बड़े महाकुंभ का आयोजन होने जा रहा है। इसके अलावा अयोध्या शहर भी आजकल रात के अंधेरे में कुछ ऐसा दिख रहा है। यहाँ भी सड़कों पर शानदार लाइटें लगाई गई हैं ताकि राम की नगरी अयोध्या को वर्ल्ड लेवल का बनाया जा सके। खैर, इन तस्वीरों को दिखाने का मकसद सिर्फ आपको ये बताना है कि काश हमारी सरकारें और हमारा प्रशासन रेलवे स्टेशन का भी अगर ऐसे ही ख्याल रखे तो हमारे सामने कल वो तस्वीर ना आती जो राहुल गांधी ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से पोस्ट की थी। सोचिए, सरकारें ये जानती हैं कि दिवाली और छठ के मौके पर सबसे ज़्यादा लोग अपने घरों को जाते हैं, फिर भी इन रेलवे स्टेशंस पर ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं जहां भगदड़ मच जाती है और कई सारे लोग घायल हो जाते हैं, और ये सब हर साल होता है। फिर भी सरकारें इस पर ध्यान नहीं देती। और जानते हैं हमारे देश का मीडिया रेलवे से जुड़ी कौन सी खबरें दिखाता है। इस तरह की खबरें वो आपको ये बताता है कि भारतीय रेल के खिलाफ कोई रेल जिहाद कर रहा है, क्योंकि जिस तरह से रेलवे ट्रैक पर सिलेंडर और दूसरी पलटने वाली चीज़ें रखी जा रही हैं वो किसी जिहाद से कम नहीं है। मैं ये नहीं कह सकती कि इन खबरों को नहीं दिखाना चाहिए, बल्कि मैं ये कहती हूँ कि इन खबरों के मामले में जो लोग दोषी पाए जाते हैं उनका इलाज गिरफ्तारी के साथ होना चाहिए। लेकिन सवाल फिर वही है, सरकारें और मीडिया लोगों को परेशानी ना हो इसके लिए कब एक्शन में आएंगी और वो ऐसे इंतज़ाम करेंगी कि रेलवे स्टेशन पर क्षमता से ज़्यादा यात्री भी आ जाएं तो भी भगदड़ जैसे हालात पैदा ना हो।
जैसे रेलवे ने आज किए हैं। आज रेलवे ने उसी बांद्रा स्टेशन की तस्वीरें डाली हैं जहां पर कोई अफरा तफरी नहीं है और बड़े ही प्यार और सुकून के साथ लोग अपनी अपनी ट्रेन और प्लेटफॉर्म की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन ये तब होता है जब कोई हादसा हो जाता है। खैर, अब उस खबर पर लौटते हैं जिसका जिक्र मैंने शुरुआत में किया था। आज हमारे देश का युवा पूरी तरह से रीलबाज बन गया है। आधे लोग रील बनाने में लगे हैं और आधे लोग उसी बनी हुई रील को देख रहे हैं। जैसे कल इंडिया गेट पर सचिन राज नाम के एक छपरी ने पहले विदेशी मेहमानों के साथ रील के नाम पर अभद्रता की सारी हदें पार की और उसके बाद इस छपरी ने अपने इंस्टाग्राम पर इस रील को डबल मीनिंग वाले गाने डालकर लोगों को परोसा। ज़रा आप भी सुनिए इस छपरी की करतूत। अब सवाल पैदा ये होता है कि क्या ऐसे छपरी बाज लोगों के खिलाफ कोई कानून नहीं है? आखिर क्यों सचिन राज जैसे रीलबाज लोगों के खिलाफ पुलिस एक्शन नहीं लेती है? अगर आप इस रीलबाज का इंस्टाग्राम अकाउंट देखेंगे तो आप ये जानेंगे कि ये छपरी दिन भर सिर्फ यही काम करता है और सिर्फ इंडिया गेट पर इसके इस तरह के दर्जनों वीडियोस हैं जिसमें ये विदेशी मेहमानों के साथ इस तरह की हरकतें करता है। और ये तब है जब इंडिया गेट पर एक अच्छा खासा पुलिस बल मौजूद होता है। बावजूद इसके सचिन जैसे लोग आते हैं, रील बनाते हैं और पुलिस की नाक के नीचे से निकल लेते हैं। सोचिए, एक ओलंपिक में दो दो मेडल जीतने वाली अनु भाकर है जो आज भी पढ़ना चाहती है और उसने कॉलेज में एडमिशन ली है, और एक ये छपरी है जिन्हें बस ये लगता है कि किसी तरह से वो रील बनाकर रातों रात वर्ल्ड फेमस हो जाएं। इन्हें पढ़ाई लिखाई से कोई मतलब ही नहीं होता। इनके पेरेंट्स ने इन्हें एक स्मार्टफोन दिला दिया है और अब ये उसी के साथ दिन रात लगे रहते हैं। और अब आपको इजराइल और ईरान के बीच चल रहे युद्ध की एक बहुत बड़ी खबर बताती हूँ। ईरान जल्द ही इजराइल पर फिर से कोई बड़ा हमला कर सकता है और इस बार ये हमला पहले से ज़्यादा बड़ा और ख़तरनाक होगा और इसकी गवाही सैटेलाइट से ली गई ये तस्वीरें होती हैं। ये तस्वीरें प्लानेट लैब नाम की एक संस्था ने रिलीज़ की हैं, जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि इजराइल ने 24 अक्टूबर की रात को जो हमला किया था उस हमले में ईरान के सीक्रेट मिलिट्री बेस को काफ़ी नुकसान पहुंचा। एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि इजराइल के हमले में ईरान का खोजरी मिलिट्री बेस को भी नुकसान पहुंचा है और ये वही मिलिट्री बेस है जहां ईरान अपनी बैलिस्टिक मिसाइलें रखता है और यहीं पर उसने अंडरग्राउंड टनल बना रखी है। और ख़ुद ईरान ने ये कबूल किया है कि उसने इजराइल के इस हमले में अपने चार सैनिक और सिविलियन को खोया है और शायद यही वजह है कि कल ईरान के सुप्रीम लीडर को भी सामने आना पड़ा।
और उन्होंने ये कहा कि इजराइल को इस बार पहले से तकड़ा जवाब दिया जाएगा। और इस वीडियो के आखिर में अब बात पॉल्यूशन की करते हैं। आज तकरीबन हर अखबार, हर वेबसाइट ये बता रहा है कि दिल्ली में पॉल्यूशन बढ़ रहा है, लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है और एक स्मॉग की चादर दिल्ली एनसीआर के आसमान को ढके हुए है। और एक्सपर्ट ये उम्मीद जता रहे हैं कि आने वाली दिवाली पर जब पटाखे जलाए जाएंगे तो पॉल्यूशन बहुत सारे लोगों की जान भी ले सकता है। लेकिन आरएसएस के एक बड़े नेता ये कह रहे हैं कि सवाल हमेशा हिंदुओं के ही त्योहारों पर क्यों उठते हैं, मुसलमानों के त्योहारों पर क्यों नहीं उठते? तो इस सवाल का जवाब ये हो सकता है कि आप लोग भी ये साबित करो कि ईद और बकरीद पर पॉल्यूशन बढ़ता है, और अगर नहीं साबित कर पाए तो फिर चुपचाप ये मान लो कि दिवाली के पटाखों से पॉल्यूशन बढ़ता है और इसकी तुलना मुसलमानों के त्योहारों से करना छोड़ दो। तो इस वीडियो में इतना ही। आप भी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। शुक्रिया।